हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मुरब्बे की रेसिपी। इससे पहले भी मैंने मुरब्बा किस तरह से बनाया जाता है आंवले का, उसकी रेसिपी अपलोड कर रखी है, आप देख सकते हैं। लेकिन आज जो आंवले की जो मुरब्बे की रेसिपी ना, वो थोड़ी डिफरेंट तरीके से बहुत ही जल्दी फटाफट बन के तैयार हो जाएँगे। तो यहाँ पर देखिए, ये है आंवले, ये आधा किलो आंवले एकदम फ्रेश आंवले दिख रहे हैं और एकदम जूसी है बिल्कुल, मतलब इस तरह से दाग वाले भी नहीं है, साफ़ सुथरे आंवले हैं। इनको इस तरह से गोद लेंगे फोक से और सबको गोद के रख लेंगे। उसके बाद हम गैस के ऊपर रख देंगे एक तपेली, उसमें डालेंगे हम हाफ ग्लास वाटर, आधा गिलास पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद आंवले डाल देंगे इसके अंदर, जितने भी हमने आंवले गोदे हैं। क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो बस इस तरह से इन सब आंवलों को डाल देंगे और डालने के बाद इसको हम ढक देंगे। ढक के इसको लो और मीडियम फ्लेम पे इसको हम बफने देंगे, पकने देंगे, थोड़ा सा सॉफ्ट होने तो चलिए इसको ढक देते हैं और ढक के पकने देते हैं। और आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी, जो भी नया है चैनल पे तो सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, ताकि नोटिफिकेशन मिल सके और जो भी रेसिपी अपलोड करूँ वो आप लोग जल्दी से जल्दी पा सको। तो यहाँ पर देखिए एक माम दस्ता लिया है मैंने, उसमें थोड़ी सी इलायची डाली है, थोड़ी सी काली मिर्ची और थोड़ी सी लौंग, यानी कि दस दस बारह बारह मैंने सब चीज़ें ली हैं। इलायची कम ली है, इलायची मैंने सात आठ ही ली है, बाकी लौंग और काली मिर्ची दस दस बारह बारह ले लीजिए आधा किलो आंवले में। इसको कूट लेंगे हम, दरदरा कूट लेंगे इस तरीके से। यहाँ पर इस तरह से कूट के इसको रख लेते हैं और आंवला चेक कर लेते हैं। आंवले को पकते हुए कम से कम 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। लो और मीडियम फ्लेम पे पका रही हूँ। आधा गिलास ही पानी डाला, इसमें ज़्यादा पानी नहीं लिया है मैंने, बस इसको इस तरह से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमने काली मिर्ची, लौंग और इलायची पीसी थी उसको डाल देंगे और फिर से इसको हम ढक के पकने देंगे। कम से कम पाँच या दस मिनट और पकने दीजिए। ये इंस्टेंट आंवला मुरब्बा तैयार हो रहा है। अगर आप जो पुराने समय में हमारी दादी नानी बनाती थी एकदम लंबे प्रोसेस से, तो आप उस तरह से भी बना सकते हैं। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं वो वाले प्रोसेस भी बता दूंगी आपको। यहाँ पर देखिए आंवले काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, तो बस इसमें हम ऐड कर देते हैं शक्कर। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो आंवला लिया था, तो आधा किलो आंवले में आधा किलो ही मैं शक्कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर पानी हम बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। जो पानी बचा था ना थोड़ा बहुत, इसमें आधा गिलास से जो पानी बचा था उसी में मैं शक्कर डाल रही हूँ और इसको इस तरह से डाल के ढक देंगे। ढकने के बाद ये खुद ही है ना चाशनी जैसी बन जाएगी। धीरे धीरे करके शुगर जो है ना मेल्ट होने लगती है और देखिए इस तरह से मेल्ट हो रही है। इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करा है, फ्लेम को लो पे रखना है आपको और इस तरीके से इसको लगातार चलाते हुए हमको पकाना है। तो बस इसको ढक देते हैं फिर से हम और बीच में बीच में चेक करते रहेंगे। यहाँ पर देखिए इस तरह से इसमें उबाल आ रहा है। फ्लेम को मैंने थोड़ा सा मीडियम पे कर दिया था, लो से मीडियम, मीडियम से लो पे आपको इसको पकाना है। और इस तरह से साइड में जो भी मसाला आता है उसको आप हटाते जाइए। तो यहाँ पर इसी इस, इसी प्रोसेस को हमको कम से कम 15 से 20 मिनट तक करना है। उसके बाद कुछ समय बाद देखेंगे आप कि आंवला एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, एकदम जूसी हो जाएगा एकदम। देखिए जिस तरह से गुलाब जामुन तैरते हैं ना चाशनी के ऊपर, उस तरह से ये तैरने लग जाएंगे। तो यहाँ पर मैं वही दिखा रही हूँ आपको कि एकदम ये तैरने लग गए हैं, मतलब इसमें जो चाशनी है ना वो काफ़ी अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुकी है आंवलों में। और इसको इसी तरह से पकाते हुए चाशनी को हम थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे। कुछ कुछ आंवले फट भी गए हैं, तो बस इसी तरह से इसको थोड़ा सा और पकाया है मैंने। उसके बाद इसमें मैंने थोड़ा सा काला नमक और सिका हुआ जीरा डाला है, यानी कि बहुत ही कम डाला है मैंने, मतलब कि हाफ टी स्पून से भी कम डाला है।
बस ये दोनों चीज़ डाल के और गैस को ऑफ़ कर देंगे और यहाँ चाशनी का कलर देख रहे हैं आप, आंवले देख रहे हैं ना, बहुत ही जूसी बने हैं। तो चलिए इसको आप किसी भी एयरटाइट डिब्बे में रख दीजिए। ठंडा होने के बाद यहाँ पर मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। बहुत ही यमी, बहुत ही हेल्दी रहता है। विटामिन सी से भरपूर आंवला जो मुरब्बा है ना, बहुत ही हेल्दी है हमारी आँखों के लिए, हमारी बॉडी के लिए। और आप लोगों को ये इंस्टेंट आंवला मुरब्बा की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ इस तरह की रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।